Hello everyone, welcome to my channel JK Tutorial. हम कर रहे हैं क्लास सेवन्थ की साइंस का चैप्टर 15 that is light, जिसमें हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था हमारा topic image found by lenses. आज हम डिस्कस करने वाले हैं सनलाइट White और कलर्ड। लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सनलाइट White होती है कि कलर्ड होती है? आपने कभी रेनबो देखा है स्काई में? रेनबो निकलता है ना जब बारिश होती है, बारिश के बाद जब धूप निकलती है तो उसके बाद क्या बनता है आपकी स्काई में? रेनबो बनता है। तो आपने कभी नोटिस किया है कि वो होता कब है? रेनबो आपका आता कब है? आफ्टर the rain, ठीक है, जब बारिश ख़त्म होती है और उसी टाइम पे अगर सन निकल जाए स्काई में तो आपका रेनबो जो है वो आपको दिखता है। जो रेनबो है वो आपको देखने में लगता है जैसे कोई आँख है। आपको आप पता ना सर्कल में एक आँख बनती है, ये देखिए यहाँ पे रेनबो दिखाया गया है, एक आँख की फॉर्म में दिखाई देता है जिसमें बहुत सारे कलर्स होते हैं। आपको पता ना कौन कौन से कलर्स होते हैं? रेनबो में जो कलर्स बनते हैं उसको हम वाइबग्योर बोलते हैं। कितने कलर्स होते हैं जो प्रेजेंट होते हैं रेनबो में आपको पता है? उसमें टोटल सेवन कलर्स होते हैं। जब हम उसको ध्यान से देखेंगे तो हमें दिखाई देगा कि रेनबो में कितने कलर्स होते हैं, सेवन कलर्स होते हैं। लेकिन ईजी नहीं होता उन्हें डिफ्रेंशिएट करना। कई बार ऐसा ऐसा लगता है जैसे एक दूसरे में वो मिक्स हो रहे हैं, इसलिए आप अलग अलग करके उनको बता नहीं सकते। अगर आप बड़ा अच्छा क्लियर रेनबो दिख रहा हो तो शायद आप बता सकें, लेकिन ऐसा लगता है जैसे एक दूसरे के साथ ही मिक्स हो रहे हैं। तो ये कलर्स आपके कौन से होते हैं? Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. यही मिलके आपका बनाते हैं वाइबग्योर। याद रखिए इन सेवन कलर्स को याद रखने का एक सिस्टम है, आप इनको बोल सकते हैं। ये कौन सा कलर बनाते हैं? वाइबग्योर। ये भी सिंपल आपको जो है ये बताता है कलर के बारे में, जैसे V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange, R for red. इस तरह से आप सीक्वेंस में आपको कलर जो है वो आप लर्न कर सकते हैं। आपने कभी देखे हैं एयर बबल्स जो आप बनाते हो, सोप बबल्स बनाते हो ना कई बार आप बच्चे, तो आपने कभी देखे हैं उन सोप बबल्स? जब आप उनको हवा में उड़ाते हो तो उनमें लगता है जैसे वो कलरफुल हैं, रंगों से भरे हुए हैं। उसी तरह जब White लाइट रिफ्लेक्ट होती है कहाँ से, surface of compact disc, CD जो होती है, जो उसमें से आपको बहुत सारे कलर्स दिखाई देते हैं। ये देखिए ये सीडी शो की गई है, जब इसके बीच में से क्या होती है, लाइट जो होती है रिफ्लेक्ट करती है, तो आपको इसमें बहुत सारे कलर्स दिखाई देते हैं। सीडीज़ तो आपके घरों में होती हैं मोस्टली, आप देख सकते हैं, इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं बाय एक्टिविटी। इसी बेसिस पे, इन्हीं एक्सपीरियंस के बेसिस पे हम कह सकते हैं कि जो सनलाइट है ना वो भी मिक्सचर किसका होता है, डिफरेंट कलर्स का होता है। चलिए इसको भी इन्वेस्टिगेट करते हैं कि कैसे होता है। अब आप सोचेंगे कि सीडी में हमें कलर्स कहाँ दिखाई देते हैं। जब आप सीडी को देखते हो ना वो ऐसे लगता है जैसे सिल्वर कलर की White सी है, लेकिन जब उस पर लाइट पड़ती है, लाइट रिफ्लेक्ट होती है, तो आपको उसमें कलर दिखाई देती है। उसी तरह यहाँ पे आपको एक एक्टिविटी दी गई है, आपने क्या करना है इस एक्टिविटी में एक ग्लास का प्रिज्म लेना है।
और उस पर एक बीम जो है लाइट की, उसमें से पास होने देनी, एक रे जो है सनलाइट की, उसमें से पास होने देनी, किसी होल के थ्रू आप उसमें पढ़ पढ़ सकती है लाइट जो आप फिगर ये देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए पूरी सनलाइट नहीं आ रही, कहीं एक होल सा रखा है जिसमें से लाइट आके पड़ रही है इस प्रिज्म के ऊपर, ठीक है। तो आपने रखना कहाँ पे है, इसे एक डार्क रूम में रखना है, ताकि सिर्फ यहाँ पे एक रे है जो लाइट की, वही इस प्रिज्म के एक फेस पे पड़नी चाहिए। वो देखेंगे जो लाइट है वो दूसरे फेस से, प्रिज्म के दूसरे फेस से क्या हो रही है, निकल रही है, दिखाई दे रही है ना, यहाँ पे एक फेस से एंटर कर रही है, दूसरे फेस से बाहर की साइड आ रही है। लेकिन आपको याद रखना है कि ये जो लाइट जब यहाँ से प्रिज्म में से पास हो तो वो कहाँ पे पड़े, किसी white sheet of paper पे पड़े जहाँ वाइट वॉल के ऊपर पड़े, तो तब आप क्या ऑब्जर्व करेंगे, क्या आपको कोई कलर्स दिखाई देंगे उसी तरह के जिस तरह से रेनबो में दिखाई दिए? हाँ, हमें कलर दिखाई देते हैं, क्योंकि वाइट लाइट होती है जो जब वो प्रिज्म में से पा, पास करती है वो स्प्लिट हो जाती है, वो ब्रेक हो जाती है सेवन कलर्स में। ये हमें ये शो करती है कि जो सनलाइट है वो किसकी बनी हुई है, सेवन कलर्स की बनी होती है। सनलाइट में क्या होते हैं, सेवन कलर्स होते हैं। देखने में हमें वो वाइट लगती है, लेकिन एक्चुअली में वो भी क्या होती है, कलरफुल होती है। सनलाइट को हम कहते क्या है, वाइट लाइट कहते हैं। इसका मतलब उस वाइट लाइट के अंदर क्या कितने कलर्स होते हैं, सेवन कलर्स होते हैं। चलिए आइडेंटिफाई कीजिए इन कलर्स को और उनके नेम्स भी आपने लिखने हैं अपनी नोटबुक पे। क्या हमें मिक्स, हम मिक्स कर सकते हैं इन कलर्स को? तो अगर हम मिक्स करेंगे तो क्या हमें वाइट लाइट दोबारा मिलेगी? क्योंकि हमने जो एक्टिविटी यहाँ पे कर रहे हैं प्रिज्म के थ्रू की, उसमें हमने देखा कि वाइट लाइट ब्रेक होके आपके क्या कितने कलर्स में डिवाइड हो जाती है, सेवन कलर्स में। तो अगर आप इन सेवन कलर्स को मिक्स करते हो तो क्या आपको वाइट लाइट मिलेगी? उसके लिए आपने क्या करना है, एक सर्कुलर कार्डबोर्ड लेना, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। कार्डबोर्ड की डिस्क लेनी है जिसका डायमीटर कितना हो, टेन सेंटीमीटर तक हो। अब आपने इस डिस्क को डिवाइड कर देना है। देखिए कितने पार्ट में डिवाइड किया है, टोटल सेवन पार्ट्स में डिवाइड किया है। उसके बाद आपने इन सेगमेंट्स को, इन पार्ट्स को क्या कर देना है, सेवन कलर जो आपको रेनबो में दिखते हैं ना, उसी तरह से आपने इन सेवन कलर से इनको क्या कर देना है, कलर कर देना है, पेंट कर देना है। और आपने पेस्ट करें, पेस्ट भी कर सकते हो, कलर पेपर भी लगा सकते हो। अगर आप कलर नहीं करना चाहते, आप कलर पेपर के साथ यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद एक आपने स्मॉल होल बनाना है इस कार्डबोर्ड डिस्क के ऊपर। आपने देखा होगा यहाँ पे छोटा सा होल बनाया है इसके सेंटर में, और फिक्स कर देना है डिस्क को लूजली कहाँ पे, टिप ऑफ ए रिफल। ये नीचे यहाँ पे इसकी रिफल लगाई गई है, आप कुछ भी स्टिक का यूज़ कर सकते हैं, छोटी सी रिफल ले सकते हो, बॉल पेन का हो आपके पास अवेलेबल है उस टाइम पे आप उसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि इसके ऊपर लगाने के बाद आपकी डिस्क जो है वो रोटेट होनी चाहिए फ्रीली, वो घूमनी चाहिए। रोटेट कीजिए डिस्क को डे लाइट में। जब डिस्क आपकी रोटेट करेगी फास्ट फास्ट, जितना ज़्यादा फास्ट करेगी उतनी ज़्यादा ही कलर क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं आपस में। और जो डिस्क है ना वो आपको ऐसा लगेगी देखने में, जब ये रोटेट कर रही होगी ना तो आपको देखने में लगेगी जैसे कि वाइट है। जैसे यहाँ पे देखिए फिगर में दिखाया गया है, यही डिस्क है, कलर डिस्क है। अब ये देखिए इसके कलर कैसे लग रहे हैं देखने पे, वाइट लग रहे हैं।
इस तरह की डिस्क जिसमें हमने सेवन कलर को मिक्स करके ये शो किया कि ये सेवन कलर जब मिक्स होंगे तो आपकी वाइट लाइट फिर से वापस बन जाती है, उसे हम कहते हैं न्यूटन्स डिस्क। याद रखिए, इस डिस्क को पॉपुलरली हम क्या कहते हैं, न्यूटन्स डिस्क। इससे ये क्लियर हो गया कि वाइट लाइट जो है वो स्प्लिट होके, ब्रेक होके सेवन कलर्स में कन्वर्ट हो जाती है और जो सेवन कलर हैं अगर हम उनको मिक्स करके इस तरह से रोटेट करें तो वो भी दोबारा क्या हो जाते हैं, वाइट कलर में आ जाते हैं। अब इस एक्टिविटी से पहेली को एक ब्रिलियंट आइडिया आ गया। उसने क्या किया, एक स्मॉल टॉप सा बना लिया, सर्कुलर डिस्क बना ली जिसमें सेवन रेनबो वाले कलर थे उस पर पेंट किए गए हैं, जैसा कि यहाँ पे फिगर में दिखाई दे रहा है। और जब वो उसे रोटेट करती थी तो वो किसकी तरह दिखता था, वाइट कलर की जगह। ठीक है, तो ये देखिए रोटेट करने पे आपको दिख रहा है ना ये वाइट कलर की तरह, तो ये भी उसने क्या किया, टॉप एक प्रिपेयर कर लिया, उसको भी एक यहाँ पे आइडिया आ गया। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ क्लियर हो गई, जो हमारे सन की लाइट होती है वो देखने में वाइट लाइट लगती है, लेकिन उसमें कितने कलर्स होते हैं, सेवन कलर्स होते हैं, जिसके कारण आपका रेनबो भी बनता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, ये यहीं पे कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो जो है वो टाइम टाइम मिलते रहे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।